बोगनविलिया एक ऐसा पौधा है जो कि पौधा एक है, लेकिन इसके उपयोग अनेक हैं। यह एक शुष्क जलवायु का पौधा है। जो बोगनविलिया है, इसको हम हैज में लगा सकते हैं, इसको झाड़ी नुमा बना सकते हैं, इसको गमले में लगा सकते हैं, इसकी बोनसाई बना सकते हैं, इसको पेड़ पे चढ़ा सकते हैं और यहाँ तक कि इसके स्टैंडर्ड पौधे जो कि एक मीटर की हाइट पर टेप्योरी बना करके बोगनविलिया को लगाया जा सकता है। यहाँ तक कि जितने भी हमारे स्लोप हैं, जितनी भी हमारी ख़राब कोई जगह है, उस जगह को या कोई सूखा पेड़ है, उस पे भी बोगनविलिया के पौधे को आसानी से लगाया जा सकता है। मानसून के समय में इसके पौधे बनाने का बहुत ही उपयुक्त समय है और इसको खास करके इसकी जो पेंसिल साइज़ जो छः से नौ इंच की जो कटिंग लगाते हैं, उसको लगाने का बहुत ही उपयुक्त समय है। और आप मदर प्लांट से इसकी कटिंग काट करके और जिसमें कम से कम दो से तीन नोड, इंटरनोड इसमें होनी चाहिए, इसकी आप कटिंग काटें और इसको नीचे से सीधा कट दें, ऊपर से तिरछा कट दें। उसके बाद इसको आप 2000 से 2500 पीपीएम आईबीए जो रूटिंग हार्मोन है उसमें इसको आप उपचारित कर लें और उसके बाद इसको या तो आप सीधे मिट्टी में यानी कि पॉलीथीन में मिट्टी भर करके उसमें लगा सकते हैं, या फिर आप इसको रेत मिला लें तो और भी ज़्यादा बेहतरीन होगा ताकि उसकी रूटिंग करने में वो सहायक सिद्ध होता है। इसके साथ साथ हम कोकोपीट, परलाइट और वर्मिकुलाइट भी मिला करके इसको भी आप दो अनुपात एक अनुपात एक में लगा करके इसमें भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। दूसरा है इसकी टिप, टिप कटिंग, जो इसके ऊपरी शीर्ष कला की जो मुलायम कटिंग होती हैं, कलिकाएँ होती हैं, उसको भी काट करके उसको भी आप छोटे पॉली बैग में या ट्रे में, जो प्लास्टिक ट्रे आती हैं, उसमें भी मीडिया का मिश्रण भर करके उसमें भी इसकी कटिंग को आसानी से लगाया जा सकता है। इसके साथ साथ है फिर एयर लेयरिंग। एयर लेयरिंग भी जिसको हम गुट्टी बोलते हैं, इसमें आप पेंसिल साइज़ की थिकनेस की कोई भी आप शाखाओं को ले लें और उस पे आप कम से कम दो, तीन या चार गुट्टी एक ही ब्रांच पे आप बांध सकते हैं। इसमें ऊपर की जो इसकी छाल है उसको आप उतार लें और नीचे आप देखेंगे कि इस शाखा के अंदर आपको लकड़ी मिलेगी। वहाँ पे आप इसमें आप खास करके मॉस ग्रास अच्छी तरह से बांध दें और दोनों किनारे उसको अच्छी तरह से आप टाइट कर दें ताकि उसमें हवा ना जा सके। और 21 दिन बाद आप देखेंगे कि वो वहाँ से स्प्राउट करना शुरू हो जाएगा और नए पौधे बन जाएंगे। बहुत सारी प्रजातियाँ हमारे पूसा संस्थान से, जैसे कि विशाखा है, समर टाइम है, आपकी डॉक्टर आर आर पाल है, ये बहुत ही प्रमुख किस्में हैं। इसमें वेरीगेटेड प्रजातियां हैं जिसमें कि थीमा बहुत ही प्रमुख है। सुब्रा सफ़ेद कलर में है, lady Mary Baring yellow colour में है, MPS Mary Palmer special double colour में है, ओडिसी है, डॉक्टर बीपी पाल है, बहुत ही सफ़ेद कलर में बहुत ही अच्छी किस्म है। बोगनविलिया में जो ग्राफ्टिंग है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है और आप एक ही पौधे की किस्म पर, बोगनविलिया के एक किस्म पर आप चार से पांच अलग अलग किस्मों की यदि साइन ले लें और एक ही पौधे पे ग्राफ्ट कर दें तो आपको एक ही गमले में भिन्न भिन्न प्रकार के कलर या रंग आपको देखने को मिलेंगे। बोगनविलिया को कम पानी दें, कम सिंचाई दें और बोगनविलिया खास करके पूरे वर्ष फूल देता है और सिर्फ ये दिसंबर और जनवरी के महीने को छोड़ करके आप देखते हैं कि दशहरा दिवाली पे बोगनविलिया बहुत अच्छा फूल देगा। उसके बाद फिर आपका जो है कि होली के आसपास मार्च और अप्रैल के महीने में उम्दा किस्म का आपको फूल मिलेगा और बोगनविलिया कम रख रखाव में अच्छा फूल देता है।